हलो डियर स्टूदेंट्स आई वेलकम यू आल तो दे लांच आफ नीट अचीवर 2022 वो प्यारे बच्चे जो की डॉक्टर बनने का सपना सालों से देख रहे हैं एक साल दो साल के शायद उससे भी जादा समय से प्रपरेशन कर रहे हैं उन लोगों के लिए बारा सिदंबर का वो दिन बहुत इंपॉर्टेंट रहा हंजी वो दिन जिस दिन नीट का पेपर था आप सभी लोगों ने अच्छे से प्रपरेशन करी पेपर के अंदर कुछ चीज़े मुश्किल लगी होंगी कुछ चीज़े असान लगी होंगी कुछ नए पैटन का भी इंपैक्ट आपक शो में करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि वो बच्चे जो नीट ट्वंटी ट्वंटी टू के लिए प्रपरेशन करना चाहते हैं वो कैसे प्रपेर करेंगे कैसे पैटन को समझेंगे पढ़ाई करने का तरीका क्या सही होगा और इसके लिए हमारे साथ हैं अकाश इ प्रपेर की सर को दो दशकों से भी जादा का टीचिंग एक्सपीरियंस है हलो नवीन सर अ हलो प्रविन सर थैंक यू वेरी मच और वन अप्रिशेशन कमस फ्रमा सीजन केमिस्ट्री टीचर और अमेंटर इट वेली मेंक्स देए अ मैं आप लगों को बता दू कि नवीन सर ने टॉपर्स प्रेड्यूस किये हैं ये कहते हैं कि इनके हाथ में वो जादू है कि एवरेज बच्चे को किस तरीके से ये नीट के उस गेट के पार पहुंचा देते हैं एक अच्छी रैंक दिला देते हैं तो बच्चों आज छोड़ना नहीं हमें इनको और सारी बातें आज हम इन से निकलवा करके रहेंगे तो सर सबसे पहले मैं ये जानना चाहता हूं कि आपकी नजर में ऐसा कहना है बचों का और काफी लोगों का कहना है कि जो नीट 2021 में फिजिक्स का सेक्शन था ओ थो थोड़ा डिफिकल्ट था तो सर आपकी क्याना है प्रविंस है मैं बच्चों से पूरी तरह से डिफर करता हूं इस बात में फिजिक्स जिस पैटर्न या जिस एक प्रेडिक्टिविलिटी के साथ पहले आती थे एक्साक्ली इट इस इन दे सेम फॉर्माट और मज़े की बात जो रिजल्ट और रेस्पॉंस फ्रॉंस फ्रॉंस एंड वो भी तो प्यारे बच्चों सर जो कह रहे हैं कि अकाश एर्यू टीवी के दौरान दिये गे उनके लेक्चर्स यूट्यूब पर दिये गे उनके वेबिनार्स में सर ने इन बातों को बहुत अच्छे से समझाया था कि किस तरीके से आपको तैयारी करनी है जिन लोगों ने उनकी बातों को माना और फायदा उठाया बहुत अच्छी बात है लेकिन जो बच्चे चूक गए आज नहीं चूकेंगे आज सर से वो बातें फिर से निकलवा करके रहेंगे तो सर अप प्लीज हमें बताईये कि बच्चों को किस तरीके से इस NCRT किताब को अप्रोच करना चाहि क्योंकि काफी लोगे कहते हैं कि NCRT बहुत इंपोर्टन है और पेपर उसी से आता है इस बार के लिए पेपर के लिए भी शाद ये बोला जा रहा है कि सॉल्ड एग्जम्पल्स काफी पूचे गए एग्जाक्लीज प्लीज एग्जाक्लीज इंफाट यू हैट दे नुक् NCRT और प्रविन से वो जो वेबिनार है इस नोट अवेग वेबिनार की देखो बच्चे NCRT बहुत इंपॉर्टन है बलकि वहां हम स्पेसिफिक्स ऑफ NCRT में जाते हैं कि वहां हम स्पेसिफिक्स और प्रेसिदेंस इस वित अल दी प्रूफ सिमिलरली अगर आप अंसॉल इक्सांपल की बात करो किया सिमिलरली अगर आप थियोरी की बात करो कहने का मतलब NCRT has to be followed word by word step by step और आप देखेंगे कि फिजिक्स वहां पर it's not going to be a stranger thank you sir एक बात और मैं आपसे जाना चाहूंगा कि यह टेस्टिंग का कितना बड़ा रोल रहता है क्योंकि ऐसे भी माना जाता है कि फिजिक्स में बहुत सारे questions हैं आप उनको प्राक्टिस करते रहिये टेस्ट देते रहिये तो टेस्ट से रिलेटेड आपकी क्या guidance से बच्छ तेक दोस टेस्ट सीरियसली सवाल ही नहीं है कि आप फिजिक्स में स्कोर नहीं करोगे संभवी नहीं है you can do that very wonderfully In fact मैं सर की बात को endorse करना चाहूंगा कि अभी कुछ NEET से 12 दिन पहले एक NEET 720 टेस्ट सीरिस को launch किया गया था जिसमें 12 टेस्ट जो हैं उनको discuss किया गया test taking strategies आप लोगों को बताई गई और मुझे लगता है जिन बच्छों ने उन sessions को बहुत अच्छे से देखा है वो इस समय खुश हो रहे होंगे क्योंकि उनका सर डॉक्टर बनने का सपना पूरा होने वाला है चली thank you so much sir आपने इतनी बड़ी हमें guidance दी प्यारे बच्चों मुझा लगता है आपको समझ में आ गया होगा कि NCRT को पढ़ना है ठीक तरीके से notes बनाने हैं test देने हैं और sir की बातों को बिलकुल ध्यान से सुनना है और अपलाय करना है और वो सारे बच्चे जो अभी थोड़े से मायूस हो गए हैं अब मायूस नहीं रहना है you have to come back stronger or need 2022 crack करेंगे for sure thank you so much sir for being over here thank you very much sir it was a privilege talking to you so now we have our zoology mentor with us Shijal Ma'am, बच्चे बहुत पसंद करते हैं इनकी classes बिलकुल मिस नहीं करते हैं और सबसे मज़दार बात ये है कि इनके पास एक जादू है ये जो पताती है वही पेपर में आता है welcome Shijal Ma'am, thank you so much sir Shijal Ma'am, ये NEET 2021 जो हुआ उसमें जो जो जॉलोजी section था उसके बारे में बच्चों को आप कुछ बताएं कि कैसा था पेपर, कैसे कोशन साय ये जो नया पैटन चेंज हुआ है उससे क्या फरक पड़ा, please Sir, as you can already see that I'm smiling, I'm pleased to announce that there were 30 questions that have been asked from our NEET 720 Mock Test Series ये बहुत शांदार हमारी series थी आकाश एडू TV पर जहां पर हमने बच्चों को एग्जां के बारा दिन पहले काफी बहतरीन तरीके से कंडिशन किया वो भी नय एग्जां पार्टन पर हमने उनसे statement questions करवाई Those were the exact replica of our NEET paper तो जब बच्चे एग्जां के लिए गए तब उन्हें कुछ भी नया नहीं लगा And it saved them a lot of time So, काफी अच्छा response रहा है हमारी काफी successful series रही है Great, तो पैरे बच्चों, जन लोगोंने माम की classes को miss नहीं किया आप लोग खुश हो रहे होंगे लेकिन जो बच्चे miss कर गए अब नहीं miss करना है आप लोगों को याद रखिए NEET Achiever 2022 course लेकर कर आ रहा है हमारे बहतरीन teachers आप लोगों के लिए लेकिन NEET की तैयारी में बड़े सार element होते हैं एक element मैं हमने अभी बताया कि test series की उन्होंने बात करी एक और element है जो की बार-बार हम लोगों के सामने आता है हमने physics में भी नवीन कार की सर से पूछी थी बात अब मैं से भी पूछते हैं मैं प्लीज बताये कि ये NCRT को किस तरीके से पढ़ना है कैसे important है ये हमारे लिए और NEET 2020 के लिए किस तरीके से बच्चों को शुरुआत करनी चाहिए उन बच्चों को specifically जिनका अभी पेपर अच्छा नहीं हुआ है So that's a brilliant question Biology में हम कहते हैं कि NCRT is king NCRT is god for us और यहां पे हम Aakash Aido TV में बच्चों को NCRT को basic से करना सिखाते है NCRT की एक-एक line कितनी important है और हर एक line से one can frame thousands of questions और यह हम साल दर साल देखते हैं नीट के पेपर में और यह साल भी कुछ नहीं था Of course pattern change हुआ But questions were directly asked from NCRT So here we teach our students how to approach NCRT How to decode it and how to do questions So we teach our students a test taking strategy तो सिखाते हैं उसके साथ साथ कैसे question को approach करें यह भी सिखाते हैं तो प्यारे बच्चों नीट में आप समझ चुके हैं कि NCRT बेहद important है कैसे उसको पढ़ना है मैं आपने बोला कि एक-एक line important है और उससे कई सवाल बनाए जा सकते हैं तो कैसे उसको line by line पढ़ना है कौन-कौन सी line पढ़नी है भई इतनी मोटी NCRT की किताब है तो एक-एक line के बारे में भी हम लोगों को पता होना चाहिए तो वो भी आपको बताएंगे specifically उन बच्चों के लिए जो की Hindi medium से हैं और NEET की तैयारी कर रहे है उन लोगों के लिए ये course काफी खास रहने वाला है क्योंकि उन बच्चों को NCRT किताब पढ़ने में काफी परिशानी होती है तो मैं अब मैं आपसे जाना चाहूँगा कि ये जो हमारा NEET Achiever course है इस course के दौरान हम बच्चों को किस लेवल से शुरू करेंगे क्या हम बिल्कुल शुरुवात से बताने वाले हैं उनको या हम कोई एक लेवल हमारे दिमाग में है कि हम medium लेवल से पढ़ाना शुरू करेंगे ये बिल्कुल शुरुवात से कोई भी मया बच्चा इस course को जाइन करेंगा तो क्या उसके लिए ये फायदे मंद होगा मैं सर हमारे प्रोग्राम्स बहुत ही फोकुस्ट होते हैं स्टुडंट फर्स्ट अप्रोच पर हम हमारे प्रोग्राम्स डिजाइन करते हैं और आकाश एड़ु टीवी आवर नीट अचीवर कोर्स इस प्रिमेरली गोंग तो फोकुस ओन रॉपर स्टुडंस बिकस्मोर ओफन वी सी दाट इवन रॉपर्स दोंट हाफ देर बेसिक्स क्लियर तो हम बच्चों को बेसिक से NCRT पढ़ना सिखाएंगे डीकोड करना सिखाएंगे और हाव टू अप्रोच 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 वेर गोंग तो टीच देम यह उन स्टूडंस के लिए भी बहुत हेलपफुल होगा जो अभी 12 में है और अपने 11 के कोर्स को फिर से रिवाइस करना चाहते इस गोइन टो बी रॉली बेनेफिशल फो दें तो यानि कि यह कोर्स बेशक फोकस कर रहा है रिपीटर बच्चों के लिए लेकिन जो बच्चे पहली बार नीट 2022 देना चाह रहे हैं उन लोगों के लिए भी ये कोर्स बहुत फाइदे मन्द होगा आप लिख ले याद कर ले केलिंडर में माक कर ले सुबह 10 से 12 बजे आपकी क्लास होंगी हफते में 6 के 6 दिन आपकी क्लास होंगी रोज सुबह 10 से 12 बजे याद रखें 20th of September थैंक यू सो मच मैं फोर जाइनिंग आस आप से बात करके अब confidence आने लगा है कि ये जो हमारे बच्चे हैं इनका doctor बनने का सपना जल्द ही पूरा होने वाला है चलिए अब बात करते हैं हमारे chemistry के professor Ajit Anand sir से Ajit Anand sir को decades का experience है बच्चों को अच्छी rank दिलाने का average बच्चे किस तरीके से पढ़ाई करें ताकि उनकी अच्छी से अच्छी rank आए ये Ajit sir बहुत अच्छी से guide करते हैं chemistry का subject जो की बच्चों को थोड़ा मुश्किल लगता है उसको बहुत असान बनाते हैं और सबसे अच्छी बात ये कि meet के paper में questions को कैसे कम से कम time में solve किया जाए ये sir बहुत अच्छे से बताते हैं Ajit sir you are welcome over here thank you sir it's my honor sir तो ये जो बारा सितंबर को meet हुआ उस paper में chemistry के part को लेकर के आपकी क्या राय है yes sir अगर हम पिछले साल के और इस साल के paper की बात करें तो जो इस साल का paper था वो थोड़ा सा difficult था और कुछ questions तो NCRT के बाहर भी थे अच्छा अब एक चीज जो बहुत important थी वो थी pattern का change होना अब student त्यारी कर रहा है एक ऐसे paper की जिसमे 45 questions आने और सारे कंपल सरी है लेकिन आ गया एक ऐसा paper जिसके अंदर 50 questions है जिसमें 2 section है पहला section 35 questions जिसमें सारे कंपल सरी है दूसरा section जिसके अंदर 15 questions है जिसमें से हमें सिर्फ 10 questions करने अब यह depend करता है कि कौन अच्छे से वो 10 questions को pick कर लेता है तो हम लोगों ने क्या किया हम लोगों एक test series conduct करवाई थी that is NEET 720 तो हमने यह सिखाया था कि बच्चों को questions को किस तरीके सेगरिगेट करना है कौन सा question factual है कौन सा question numerical है कौन सा question concept based है अगर factual question है तो 10 seconds से जादा नहीं लगने चाहिए तो ऐसे question लगबग 20 या 25 के आसपस आ जाते हैं और आए भी थे तो जब ऐसा होता है कि paper start होता है और factual questions को जल्दी कर लेते हैं तो अगर आप 20 question जल्दी से कर लो और आपके पहले से ही pocket में कुछ 80-200 marks आपके पहले से ही हो तो confidence level increase हो जाता है तो वो ही हम लोगों ने किया था और मैं chemistry के अगर बात करूँ तो जो हमारा NEET 720 का जो program था जो हम लोगों ने test series conduct कर वाई थी उसके अंदर से 22 questions उसी तरीके के आ गए थे तो प्यारे बच्चों जैसा कि सर ने बताया आपको की questions का segregation करना और किस question में कितना time लेना चाहिए ये बहुत जादा important है अब मैं सरसे जाना चाहूंगा कि ये जो NEET Achiever 2022 course लेकर के आ रहे हैं 20th September में इसमें हमारे बच्चों के लिए क्या खास है सरे जो आप NEET Achiever की बात कर रहे हैं ये एक high intensity program है इसमें रोज classes होंगी मतलब Monday to Saturday दो-दो classes होंगी रोज Physics, Chemistry, Botany, Zoology Monthly test होंगे जिससे आप अपनी performance को analyze कर सकते हो और हमने अपने structure को NCIT के हिसाब से उसको मद्द नजार रखते होए इस तरीके से frame किया है कि अब अगर NEET किसी भी तरीके का pattern change कर दे तो student easily उस paper को solve कर लेगा Thank you so much sir for guiding our students प्यारे बच्चों ध्यान से सुनी आपने बातें Sir, Akash edu tv पर ये बातें बार बार दोहराते हैं कि questions को segregate करना सीखिए pattern को पकड़िए अगर सही pattern आपके दिमाग में नहीं रहा questions को ठीक से select नहीं कर पाए तो करी हुई तयारी भी बेकार हो जाएगी तो प्यारे बच्चों ध्यान दे सर की बातों को follow करें और class याद रहे 20 सेतंबर से शुरू हो रही है सुबह 10 से 12 बजे classes होंगी रोज 6 days a week Thank you sir तो अब हमारे साथ हैं मयूर दूबे सर और बॉटनी एक्सपर्ट अब इन से guidance लेते हैं बॉटनी सब्जेट के बारे में Welcome मयूर सर Thank you sir तो मयूर सर मैं ये जानना चाहता हूं कि ये जो NEET 2021 का पेपर हुआ इसमें बॉटनी सेक्शन कैसा था क्या वो मुश्किल था या असान था और बच्चों को आप क्या guidance देंगे कि किस तरीके से वो अपनी तैयारी को शुरू करें Exactly sir इस बार जो NEET 2021 हुआ था ये काफी आसान था लेकिन ये पेपर काफी लेंदी था तो जो आपका जो एक्जाम हुआ है अगर हम लोग पिछले एक्जाम से compare करें तो पहले आपका 180 questions आते थे और इस बार जो है बच्चों के 200 questions आये है तो जिन बच्चों की reading efficiency ज्यादा थी वो तो आराम से paper done कर लिये थे लेकिन जिन बच्चों की reading efficiency काफी कम थी उनका कुछ न कुछ portion छूड़ गया था सर देखी जैसा कि सैजल में ने बताया कि NEET 2021 के paper में तीस questions जो लोडी से हुबहू वैसे ही आए जैसा कि NEET 720 mock test series में बताया गया था similarly chemistry से 22 questions और botany से 16 questions आए और physics में जो concept बताये गये थे NEET 720 mock test series में उससे आपके काफी सारे questions आएं तो प्यारे बच्चों ये सोचो अगर एक short-term program से तकरीबन 70 से 75 question आपका NEET exam में आ सकता है और आप उसे easily कर सकते हो तो एक long-term program से आपका doctor बनने का सपना जरूर पूरा होगा तो प्यारे बच्चों we have got all the guidance that we require to crack NEET 2022 याद रखें यह जो NEET Achiever course है which is starting on 20th September इसमें classes होंगी रोज सुबह 10 बजे से 12 बजे आइडिया ये है कि 2 घंटे experts की guidance लें और 8 घंटे खुद से तैयारी करें इस NCRT को decode करें, टेस्ट को लेना सीखें और अपना doctor बनने का सपना पूरा करें best of luck